नमस्कार M V health tips channel में आपका स्वागत है। दोस्तों, मेरे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें, लाइक करें एंड शेयर करें, क्योंकि हम आपके सामने कुछ ऐसे वीडियोस, कुछ ऐसी जानकारी लेकर आते हैं जो आपके लिए जानना बेहद इंपॉर्टेंट और आपके लिए लाभदायक साबित होते हैं। तो चलिए दोस्तों, आइए आज की वीडियो में देखते हैं क्या है खास। सिर्फ दो दिन तलवों पर रगड़ने से आंखों की रोशनी पंद्रह गुना तेज हो जाएगी। चश्मा कितने भी नंबर का होगा हंड्रेड एंड वन परसेंट उतर जाएगा। जी हाँ, ईश्वर की बनाई हुई चीज इस दुनिया को देखने का माध्यम केवल हमारी आंखें ही हैं। इनको उम्र के पड़ाव के साथ सेफ्टी की भी आवश्यकता होती है कि बढ़ती उम्र के साथ हमारी आंखें चारों तरफ की मांसपेशियां गीली पड़ने लगती हैं और हमारी नजर कमजोर होने लगती है, जिससे कि हम खूबसूरत दुनिया को देख नहीं पाते हैं और बार-बार चश्मा लगाने की वजह से इरिटेट होने लगते हैं। आज मैं आपको एक ऐसा ही उपाय बताऊंगी जिससे आपकी आंखों की रोशनी तो बढ़ेगी ही और साथ में आपका चश्मा भी उतर जाएगा। रात को भोजन करने के बाद दांतों को अच्छे से साफ कर ले। नित्य सुबह जब भी उठे सबसे पहले बिना कुल्ले करे अपनी बासी थूक को आंखों के अंदर नीचे की तरफ काजल की तरफ लगाएं। चार पाँच मिनट तक आंखों को आराम से बंद रखें। इससे नियमित रूप से करने से आंखों की रोशनी बढ़ती है, धुंधलापन दूर होता है। ऐसा लगातार छह महीने करते हैं तो चश्मे का नंबर कम हो जाता है और चश्मा उतर भी सकता है। दूसरा नुस्खा बताते हैं, आंखों की रोशनी बढ़ाने के लिए सुबह उठकर मुंह में पानी भरकर आंखें खोलकर साफ पानी के छींटे मारें। इससे हमारी नेत्र ज्योति बढ़ती है और आंखों का चश्मा भी उतर जाता है। तीसरा उपाय, एक सौ पचास ग्राम बादाम, डेढ़ सौ ग्राम सौंफ और डेढ़ सौ ग्राम मिश्री को लेकर उसे पीसकर किसी कांच या चीनी मिट्टी का बर्तन लें और उसमें रख दें। फिर प्रतिदिन रात को सोने से लगभग तीस मिनट पहले एक चम्मच इसका गुनगुने पानी के साथ सेवन करें। ऐसा लगातार तीन माह तक लेने से आंखों की रोशनी बहुत बढ़ जाती है, दिमाग तेज हो जाता है और स्मरण शक्ति भी बढ़ती है और धैर्य में चमक भी आती है। इस पाउडर को गुनगुने पानी के साथ लेने से कुछ भी ना खाएं। अगर आप बालों में चमक बढ़ाना चाहते हैं, बालों में केमिकल शैम्पू लगाने से परहेज करें। अब आपको बताती हूँ चौथी रेसिपी। प्रातःकाल सूर्योदय से पहले नियमित रूप से हरी घास पर पंद्रह से बीस मिनट तक नंगे पैर चलना चाहिए। घास पर ओस की नमी रहती है। नंगे पैर इस पर टहलने से आँखों का तनाव खत्म होता है और आँखों की रोशनी बढ़ जाती है। आँखों की रोशनी बढ़ाने के लिए प्रतिदिन रात को सोते समय देसी घी से कान के पीछे मालिश करें। इस उपाय को लगातार करने से आंखों की रोशनी बढ़ जाती है और छह माह तक यदि हम ऐसा करते हैं तो हमारा चश्मा भी उतर जाता है। साथ ही साथ अब बारी आती है हमारे आखिरी घरेलू नुस्खे की। यह बहुत ही आजमाया हुआ बहुत ही अच्छा उपाय है। अगर आप अपने पैरों के तलवे में तेल की मालिश करते हैं तो आपकी आंखों की रोशनी बढ़ जाती है, आंखों के जितने विकार है वो खत्म हो जाएंगे। साथ ही साथ लगातार ऐसे तीन महीने तक करने से आपका चश्मा भी उतर जाएगा। तो आज की मेरी वीडियो कैसी लगी प्लीज हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके अवश्य बताएं। आज की वीडियो में बस इतना ही, लौटेंगे एक नए वीडियो के साथ। मेरे चैनल को लाइक सब्सक्राइब शेयर करना ना भूले और मेरे इस वीडियो को लाइक अवश्य करें।